Hi friends, welcome back to my channel. Aj ham is video में बात करेंगे कि Facebook Profile Ko Kaise Lock Karen. तो अगर आप भी Facebook Profile को लॉक करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आपको Profile lock का option नहीं दिख रहा है तो आपको इसका मैं बहुत ही आसान सा तरीका बताऊंगी। तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के वीडियो करते स्टार्ट। तो यहाँ मोबाइल स्क्रीन पे आपको मोर ऐप्स दिखाई दे रहा होगा, उस पर हमें क्लिक कर लेना है। अब यहाँ से हमें Facebook ऐप पर चले जाना है, तो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए अब ये ओपन हो रहा है। तो देखिए हमारा Facebook ओपन हो गया है। अब यहाँ देखिए साइड में थ्री लाइंस दिखाई दे रहा है, इस पर हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ ऊपर सेटिंग दिखाई दे रहा है, इस पर भी हम क्लिक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम प्राइवेसी व सेटिंग में आ गए हैं। यहाँ पर आपका नीचे देखिए personal detail, password security और परफॉर्मेंस वेरिफिकेशन दिखाई दे रहा है। नीचे प्राइवेसी चेकअप पर करके आप अगर कुछ एडिट करना चाहे, प्राइवेट रखना चाहे तो कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले दिया है who can see what your share, तो इस पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ नीचे कंटिन्यू है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हमारा जो फ़ोन नंबर है वो ओनली मी पर है, मतलब केवल इसे मैं ही देख सकती हूँ। बर्थडे का जो है वो फ्रेंड लोग देख सकते हैं। यहाँ पर फॉलोइंग वाला जो फ्रेंड्स एंड फॉलोइंग ये पब्लिक है। तो अगर आप इसके आगे देखना चाहें तो आप नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर default audience, storage limit, post, ये सारे जो है पब्लिक हैं। अब यहाँ पर देखिए अगर आप इसे ओनली मी करना चाहें तो भी कर सकते हैं, बट वो केवल आप ही देख सकते हैं, वो ज़्यादा वायरल नहीं हो पाएगा। जो पब्लिक रहता है तो उसे कोई भी देख सकता है, बट अगर ओनली मी करेंगे तो केवल आप ही देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अब दिया है ऐड टू ब्लॉक्ड लिस्ट। तो यहाँ पर जितने भी ब्लॉक फ्रेंड होंगे, जितने भी लोगों को आपने ब्लॉक किया होगा वो सब यहाँ पर दिखने लगेंगे। पूरी की पूरी लिस्ट निकल करके आ जाएगी ब्लॉक फ्रेंड की। तो यहाँ पर अगर आप अनब्लॉक करना चाहते हैं तो बस यहाँ देखिए साइड में दिया है अनब्लॉक, इस पर आपको क्लिक कर लेना है।
तो मुझे यहाँ पर किसी को अनब्लॉक नहीं करना है।
मैं अब आपको बैक लिवा कर चलती हूँ और आगे का प्रोसेस दिखाती हूँ। तो यहाँ देखिए सेकंड नंबर पर दिया है how to keep your account secure. तो इसमें अगर आप कुछ सेटिंग करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर how to keep your account secure, तो यहाँ पर लॉगिन अलर्ट, पासवर्ड is okay ऐसे करके दिया है, तो आप इसे कंटिन्यू कर लीजिए। कंटिन्यू करने के बाद देखिए यहाँ पर अगर आप सेटिंग करना चाहे अपना पासवर्ड चेंज करना चाहे तो यहाँ पर चेंज पासवर्ड पर क्लिक कर लीजिए, अन्यथा आप इसे स्किप कर दीजिए। तो स्किप करने के बाद देखिए यहाँ पर दिया है add an extra layer of your security to account, तो यहाँ पर गेट स्टार्ट पर क्लिक करेंगे।
तो इस तरीके से आप अपने प्रोफाइल को एक्स्ट्रा सिक्योर रख सकते हैं। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आपको आगे दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए थर्ड नंबर पर दिया है how people can find you on Facebook, और फिर उसके बाद your data setting on Facebook, your right. तो यही सब सेटिंग है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर नीचे content performance, reaction performance, notification, tab bar, language, media, यही सब है। फिर इसके बाद नीचे देखिए यहाँ पर दिया है profile locking, profile details, how people find contact you, post, share, profile tagging, मतलब ये सब वही चीज़ें हैं जो कि हम पीछे अभी देख चुके हैं। उस सेटिंग के अंदर दिया है, मतलब उसे क्लिक करने के बाद हमें ये सब चीज़ें मिलेंगी। और यहाँ देखिए फ्रंट पे ही दे दिया है, तो यहीं से आप इजीली सेटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए हम प्रोफाइल लॉकिंग पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर दिया है लॉक योर प्रोफाइल। तो अगर आप अपने प्रोफाइल को लॉक करते हैं तो आपके प्रोफाइल में जितने भी फ्रेंड होंगे, पोस्ट होंगे, स्टोरीज होंगे, जितने भी इंफॉर्मेशन होंगे वो पब्लिकली जो है वो तो हाइड हो जाएगा। ये आपके केवल फ्रेंड्स देख पाएंगे और आप देख पाएंगे। अगर कोई देखना भी चाहे तो भी उसे ओपन नहीं कर सकता। तो प्रोफाइल लॉक करने का यही बेनिफिट्स है कि कोई एक्स्ट्रा आपके प्रोफाइल के अंदर ज़्यादा ताका झाकी नहीं कर सकता। तो यहाँ अगर आपको अपना प्रोफाइल लॉक करना है तो नीचे दिया है लॉक योर प्रोफाइल, बस आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दिया है यू लॉक्ड योर प्रोफाइल, यहाँ पर आपको ओके कर देना है।
तो हमारा जो Facebook प्रोफाइल है वो लॉक हो गया है। तो इस तरीके से आप भी बहुत ही ईजिली अपने Facebook Profile Ko Lock कर सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपके लिए आज की वीडियो हेल्पफुल रही होगी। तो अब मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।